हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम चंद्रशेखर है और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके YouTube channel top class maths पर। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जैसे कि मैंने आपसे कल प्रॉमिस किया था कि आज से हम reasoning का शेड्यूल लगाने वाले हैं, तो पहला वीडियो जो कि sitting arrangement और पजल का है आपके समक्ष आ रहा है। और आपके लिए एक छोटा सा काम है, क्योंकि हम यहाँ मैथ्स भी ला रहे हैं, reasoning भी ला रहे हैं। तो आपको करना क्या है, करना यह है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और शेयर कर देना है जहाँ भी आप ग्रुपों में जुड़े हुए हैं। अब देखिए यहाँ पर जो मैंने प्रश्नों का श्रृंखला उठाई है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो N T P C C B T two जो आप level two three five में बैठने वाले अभी एग्जामिनेशन में, उसमें ये सारे के सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इनको करके आप नहीं जाते तो दिक्कत होने वाली है, ठीक है। तो आप इनको करके जाइए अच्छे से, जिससे कि आपके अच्छे से अच्छे मार्क्स आ सकें। अब देखिए यहाँ पर ये हमारा पार्ट वन है, फिर पार्ट टू आएगा, पार्ट थ्री आएगा, पार्ट फोर आएगा, और ये लगातार ये प्रॉपर सीरीज चलने वाली है sitting arrangement और पजल की, जब तक आपके एग्जाम हो रहे हैं, ठीक है। तो चलता रहेगा और साथ में हम रैंकिंग के चैप्टर भी लाएंगे और भी चैप्टर लेके आएंगे, यानी कि अब reasoning डेली बेसिस पे चलती रहेगी। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन पहले प्रश्न के साथ। देखिए अगर मैं इसको जिक्र कराऊं, ये आया है नौ मई दो हज़ार बाईस N T P C C B T two जो एग्ज़ाम हुआ था अभी, फेज़ फोर और फेज़ सिक्स का, लेवल फोर और लेवल सिक्स का, उसमें आपको ये देखने को मिला था। कैसा करने का तरीका रहने वाला है, आइए मेरे साथ। मैंने क्या किया है, यहाँ पर प्रीवियस ईयर भी उठाए हैं जो कि दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस में आए हैं, और यहाँ पर मैंने लेटेस्ट का ये क्वेश्चन उठाया है, मतलब कुछ क्वेश्चन लेटेस्ट के अभी के पिछले महीने के, और कुछ क्वेश्चन आपके दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस के हैं, जिससे आपकी प्रॉपर तैयारी हो पाएगी। पहला प्रश्न <clears throat> कहता क्या है, पांच box K L M N O जिन्हें एक के ऊपर एक रखकर व्यवस्थित किया गया है। कंप्लीट। बॉक्स एम को बॉक्स एन के ऊपर रखा गया है, तो बॉक्स एम को बॉक्स एन के ऊपर, तो पढ़ते कैसे हैं बच्चों, मैं आपको सिखाता हूँ। पढ़ते ऐसे हैं, बॉक्स एम को बॉक्स एन के ऊपर, तो एन के ऊपर कौन, एम। उल्टा पढ़ते हैं, एन के ऊपर कौन, एम, तो एन के ऊपर कौन आएगा, एम। कंप्लीट। चलिए एकदम ऊपर नहीं बोला, इसने ऊपर बोला है। बॉक्स ओ को बॉक्स के के नीचे रखा गया है, तो बॉक्स के के नीचे कौन, ओ। बॉक्स के के नीचे कौन, ओ। कंप्लीट। आगे यहां पर बोल रहा है बॉक्स एन को बॉक्स के के ऊपर रखा गया है, बॉक्स एन को बॉक्स के के ऊपर, तो बॉक्स के के ऊपर कौन, एन। बॉक्स के के ऊपर कौन, एन। इससे ये समझ में आ जाएगा आपको यहां पर देखने पर कि यहाँ के के ऊपर कौन है, एन, और ये के यहाँ पर उपस्थित है तो इसके ऊपर आ जाएगा एन, और एन के ऊपर कौन है, एम। देखिए चार लोग तो बैठ चुके हैं, कंप्लीट। आगे बॉक्स एल को ओ बॉक्स के नीचे रखा गया है। बॉक्स एल को ओ बॉक्स के नीचे, तो ओ बॉक्स के नीचे कौन आएगा? एल। और पांचों बॉक्स की सिटिंग आ चुकी है यहां पर आपके सामने। पूछा गया है क्वेश्चन में, निम्नलिखित में से किस बॉक्स को सबसे नीचे रखा गया है? सबसे नीचे रखा गया है एल को, यही आपका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न, इसका हम जिक्र कर ले, इसका हम जिक्र थोड़ा सा इधर लगाइए, <clears throat> हाँ जी, इसका अगर हम जिक्र कर ले, थोड़ा छोटा कीजिए, कुछ कट तो नहीं रहा, हाँ ठीक है ठीक है, प्रॉपर है, ओके। यहाँ पर अगर इस क्वेश्चन का जिक्र करें, नौ मई दो हज़ार बाईस N T P C C B T two shift second का ये क्वेश्चन है। कैसे करना है अच्छे से देखिएगा। इसमें क्या है, आठ व्यक्ति हैं और सभी के सभी एक सीधी पंक्ति में बैठे हैं और उनका मुख उत्तर की ओर है। तो आपको कैसे बैठाना है, सबसे पहले आपको एक लाइन खींचनी पड़ेगी। इसमें आठ लोगों को इस प्रकार बैठाना पड़ेगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। फिर पढ़ते हैं लाइन बाई लाइन। देखिए, एम पंक्ति के किसी एक सिरे से तीसरे स्थान पर है, किसी एक सिरे से, तो सिरे होते हैं दो, ये होता है दायां सिरा, ये होता है बायां सिरा। एम किसी एक किसी एक सिरे से तीसरे स्थान पर बैठा है। अगर आप यहां से मानते हैं तो पहला, दूसरा, तीसरे स्थान पर कौन बैठेगा? एम। क्लियर? या हम दो पॉसिबिलिटीज लेके चलेंगे, पहली यहां से, दूसरी यहां से। तो यहां से मानते हैं एक सिरा तो ये भी होता है, पहला, दूसरा, तीसरा, जिससे हमारी दो पॉसिबिलिटीज हमने यहाँ पर रख दी। आगे देखिए, <clears throat> N M के दाईं ओर दूसरे स्थान पर है, तो एम के दाईं ओर दूसरे स्थान पर कौन? एन। एम के दाईं ओर दूसरे स्थान पर कौन? एन। तो एम के दाईं ओर दूसरा स्थान ये होगा और यहाँ पर है एन। एम के दाईं ओर दूसरा स्थान ये होगा और यहाँ पर है एन। ओके, आगे एन के दाईं ओर जितने व्यक्ति बैठे हैं उतने ही पी के बाईं ओर बैठे हैं। एन के दाईं ओर व्यक्ति बैठे हैं, यहाँ कोई नहीं, उतने ही उतने ही पी के बाईं ओर है, तो यहाँ भी कोई नहीं बाईं ओर। एन के दाईं ओर यहाँ एक दो तीन व्यक्ति बैठे हैं, तो ऐसे ही पी के बाईं ओर यहाँ एक दो तीन व्यक्ति बैठे जाने चाहिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। आगे एस पी के एस पी के दाईं ओर तीसरे स्थान पर है। एस किसके? पी के दाईं ओर तीसरे स्थान पर, तो पी के दाईं ओर तीसरे स्थान पर कौन है? एस। पी के दाईं ओर तीसरे स्थान पर कौन है? एस। कोई भी दिक्कत नहीं है। पी के दाईं ओर तीसरे स्थान पर, पहला, दूसरा, तीसरा। आगे एक्स बाई के दाईं ओर ठीक बगल में बैठा है, एक्स बाई के दाईं ओर ठीक बगल में, तो बाएं के देखिए बाई के दाईं ओर ठीक बगल में कौन है, एक्स। <clears throat> आप मुझे बताइए अगर ये ठीक बगल में है तो इन्होंने दो सीट घेर रखी होंगी, दो सीट, और जो कि लगातार आती होंगी। लगातार सीट यहाँ पर कौन सी है, ये वाली, तो बाई एक्स यहाँ आ सकता है, और लगातार सीट यहाँ पर दो कौन सी है, यहाँ बाई एक्स यहाँ आ सकता है। आगे पढ़ लेते हैं, यहाँ बोल रहा है एक्स और बी के बीच केवल एक व्यक्ति बैठा है, एक्स और बी के बीच केवल एक व्यक्ति बैठा है, एक्स और बी के बीच केवल एक व्यक्ति बैठा है, बिल्कुल हाँ जी बैठा है। एक्स और बी के बीच एक व्यक्ति बिल्कुल नहीं आ सकता, इसलिए ये पॉसिबिलिटीज रॉन्ग हो जाएगी और ये राइट है, एकदम कंफर्म राइट है। बोला क्या है, टी के दाईं ओर कितने व्यक्ति बैठे हैं, तो टी है, टी बचेगा यहाँ पर आ जाएगा, और टी के दाईं ओर कितने व्यक्ति बैठे हैं, आपने कहा एक, यही करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन सेकंड सही है। नेक्स्ट, अब देखिए पहले तो इसकी डेट दिखा देते हैं, थोड़ा सा नीचे कीजिए, डेट दिखाते हैं ये कब आया है, नीचे नीचे स्क्रॉल कीजिए। हाँ, ये R R B N T P C ये एक मार्च दो हज़ार इक्कीस शिफ्ट फर्स्ट स्टेज फर्स्ट में आया हुआ है, है ना। अब करते हैं क्वेश्चन को दिखाइए। हाँ जी, क्वेश्चन को और नीचे कीजिए, ऑप्शन को छोड़ के। अब इसको थोड़ा सा बड़ा कर दीजिए जिससे कि बच्चों को दिख जाए, विजिबिलिटी अच्छे से हो जाए। हाँ जी, विजिबिलिटी हो रही है पूरे क्वेश्चन की, देख लेते हैं एक बार क्या विजिबिलिटी हो रही है। हाँ जी, विजिबिलिटी प्रॉपर है, बिल्कुल प्रॉपर है। अब देखिए क्वेश्चन, ये हेयर सलून में एक बेंच पर पांच लड़के बैठे हैं, ओके कोई दिक्कत नहीं है। पी क्यू के बगल में बैठा है, एस बेंच के बाईं छोर पर बैठा है, टी आर के बगल में बैठा है, टी पी के साथ नहीं बैठा, पी दाएं से तीसरे स्थान पर बैठा है, आर कहाँ बैठा है। पहली बात तो ये बेंच पर बैठे हैं, अगर ये बेंच पर बैठे हैं, पांच लोग हैं तो बैठा लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच। ये बायां सिरा है, ये दायां सिरा है। अगर यहाँ पर नहीं बोला गया है कि उत्तर की ओर उन्मुख है या दक्षिण की ओर, तो आप उत्तर की ओर उन्मुख ही मानेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ये कहता है पी क्यू के बगल में बैठा है, पी क्यू के बगल में बैठा है। अगर बगल में बैठा है तो कोई भी जन कोई भी दूसरे जन के बगल में बैठ सकता है, यानी कि मतलब ये है पी क्यू यहाँ भी आ सकता है तो पी क्यू यहाँ भी आ सकता है, कोई भी कहीं भी बैठ सकता है। या तो पी के राइट में क्यू बैठ जाएगा, क्लियर, या क्यू के राइट में पी बैठ जाएगा, बात तो एक ही है, ठीक। यहाँ पर ये बोला नहीं है कि बैठा तो बगल में दाएं है या बाएं है, इसलिए हमें ऐसा करना पड़ा है। ये पहली शर्त हमने लिखी। एस बेंच के बाएं छोर पर बैठा है तो छोर होते हैं दो, ये होता है बायां छोर, ये होता है दायां छोर। एस बेंच के बाएं छोर पर बैठा है तो बाएं छोर पर कौन बैठा है, एस। ये कंफर्म सिटिंग हो गई।
टी आर के बगल में बैठा है। टी किसके बगल में बैठा है? आर। ऐसे ही टी बैठा है आर के बगल में, तो या तो टी या आर ऐसे आएगा या टी या आर ऐसे आएगा, दोनों बगल में बैठे हैं। कोई भी कहीं भी बैठ सकता है, कोई किसी के लेफ्ट में, कोई किसी के राइट में, क्योंकि यहाँ नहीं बोला गया है। आगे टी पी के साथ नहीं बैठता, टी पी के साथ नहीं बैठता, टी पी के साथ नहीं बैठता है। आगे पी के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है, नहीं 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 गलत पढ़ा है, पी दाईं ओर से तीसरे स्थान पर बैठा है, ये बायां छोर होता है, ये दायां, और पी यहाँ दाएं छोर से तीसरे स्थान पर, ये कंफर्म सिटिंग है, पी दाएं छोर से तीसरे स्थान पर बैठा है। अब दो सीट तो आपने कंफर्म ही घेर ली है, बची कितनी? एक दो तीन। अब इन पर बैठा दीजिए आप। आपको पता होना चाहिए यहाँ पर कि पी क्यू बगल में बैठते हैं। अब आप मुझसे कहेंगे सर पी क्यू कैसे बैठा सकते हैं, तो पी क्यू यहाँ या पी क्यू यहाँ। उससे पहले थोड़ा और देख लेते हैं। टी आर टी आर एक साथ बैठते हैं, पर आपको ये कंफर्म होना चाहिए टी आर तो हमेशा यहीं आएगा, क्योंकि दो सीट तो आपको यही खाली रखनी पड़ेगी, और पी के इधर बैठ जाएगा कौन? क्यू। और पर ये नहीं पता पर ये नहीं पता कि टी आर में कौन कहाँ बैठता है, टी आर में कौन कहाँ बैठता है ये बिल्कुल नहीं पता है। आर यहाँ भी बैठ सकता है, टी यहाँ भी बैठ सकता है। पर एक प्यारी सी बात कही गई है कि टी पी के बगल में नहीं आता। अगर टी पी के बगल में नहीं आता तो कौन आएगा? आपने कहा आर, तो यहाँ बैठ जाएगा टी। ये कंफर्म सेटिंग हो गई, ये कंफर्म सेटिंग हो गई और सारी चीज़ वैलिड कर रही है यहाँ पर। देख लीजिए एक बार, आप कंफर्म करा देता हूँ मैं आपको। सबसे पहले एस बेंच के बाएं छोर पर है, पी दाएं से तीसरे स्थान पर है, पी दाएं से तीसरे स्थान पर है, ये कंफर्म सीटें हैं, ये कंफर्म सीटें हैं, कंफर्म। उसके बाद आर और टी बगल में बैठे हैं तो ये दो सीट घेरेंगे, घेर ली। अब एक कंडीशन है कि यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि ये साफ साफ बोल रहा है कि पी के बगल में टी नहीं आएगा, तो पी के बगल में टी नहीं आएगा, टी यहाँ से हटा दिया, टी यहाँ लगा दिया, तो आर यहाँ पर आ गया। बचा कौन? क्यू यहाँ आ जाएगा, क्योंकि क्यू का सिटिंग फिक्स नहीं है, पी का तो सिटिंग फिक्स है। बन चुका है, आंसर टिक करेंगे, ऊपर कीजिए। ऑप्शन क्या पूछ रहा है कि आर कहाँ बैठा है, आर कहाँ बैठा है, पी और टी के बीच में, पी और टी के बीच में, जो कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न बिल्कुल समझ में आ रहा होगा आपको, अच्छे से समझाया जा रहा है आपको धीरे धीरे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, फिफ्थ आ गया, फोर्थ कहाँ गया? चलिए कहीं चला गया होगा। देखिए पहले तो मैं बता दूं ये कब आया है, ये आया है आपका डेट दिखाइए, R R B N T P C, ये आपका अप्रैल तीन अप्रैल दो हज़ार इक्कीस शिफ्ट फर्स्ट का क्वेश्चन है। अब देखते हैं कैसा है, थोड़ा सा नीचे करेंगे इसको, हाँ जी, अब थोड़ा प्रॉपर लगा देंगे जिससे बच्चों को अच्छे से विजिबिलिटी हो जाए, दिख जाए उनको। थोड़ा कट रहा है उधर से, अब ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब देखते हैं, देखिए <clears throat> सात मकान A B C D E F तथा एच एक पंक्ति में उत्तर की ओर मुख करके बनाए गए हैं। सात मकान, देखिए आपको एक लाइन खींचनी है जिस पे आपको सात मकान बनाने हैं, चार पाँच छः सात, और सबका मुख उत्तर की ओर है, सबका मुख उत्तर की ओर है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे आपसे क्या कह रहा है, डी दाएं सिरे पर बनाया गया है। डी है वो दाएं सिरे पर बनाया गया है। सिरे आपके दो होते हैं, ये बायां सिरा होता है, ये दायां, और डी बनाया गया है दाएं सिरे पर। ये डी का स्थान कंफर्म हो गया, फिक्स हो गया। डी का स्थान यहाँ पर है फिक्स। आगे ए तथा एफ बी के ठीक बगल में बनाए गए हैं, यानी कि ए तथा एफ बी के ठीक बगल में, तो बी तो होगा बीच में, और बी क्योंकि बी इसमें बोला गया है कि ए तथा एफ बी के ठीक बगल में, तो बी के बगल में दोनों होंगे ए और एफ, तो ए और एफ बी के बगल में होंगे, पर यह नहीं पता कि एफ इधर भी हो सकता है, ए इधर भी हो सकता है, ए इधर भी हो सकता है, एफ इधर भी हो सकता है, पर बीच में तो बी होगा ही होगा। नेक्स्ट लाइन, ई ए के ठीक बगल में बनाया गया है, ई ए के ठीक बगल में। अब ये नहीं पता कि ई ए किधर बैठेंगे, ई इधर भी हो सकता है, ए इधर भी, और ए इधर भी, और ई इधर भी, कोई भी कहीं भी बैठ सकता है। आगे एच बी के दाईं ओर चौथे स्थान पर है। बहुत प्यारी बात कही गई है, एच बी के दाईं ओर, तो बी के दाईं ओर चौथे स्थान पर कौन है, एच। मैं आपको बता दूं चौथे स्थान पर बोले तो तीन व्यक्तियों को छोड़कर चौथा स्थान होता है, तो बीच में तीन व्यक्ति बैठेंगे। अगर पांचवें स्थान पर बैठे तो बीच में चार व्यक्ति बैठेंगे, अगर आठवें स्थान पर बैठे तो बीच में सात व्यक्ति बैठेंगे। ये होता है हमेशा। तो आपको पता है एच बैठा है बी के दाईं ओर चौथे स्थान पर, तो चौथा यानी कि एक दो तीन व्यक्ति को छोड़कर दाएं बैठा है, कोई भी दिक्कत नहीं है। आप मुझे एक बात बताइए कि यहाँ पर इन्होंने कितनी सीट घेर ली है, एक देखिए एक और तीन चार और एक पाँच, पाँच सीट घेर ली है। कितनी सीट, पाँच सीट घेर ली है, जबकि बची कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः। ये बैठ कैसे सकते हैं, एक कंडीशन में ये ऐसे बैठ सकते हैं, बी यहाँ पर और तीन छोड़कर एच यहाँ पर, या एक कंडीशन में ये यहाँ बैठ सकते हैं। आप देखिए अच्छे से कि बी यहाँ पर और एक दो तीन छोड़कर एच यहाँ पर, जहाँ जहाँ की डी कंफर्म है। तो दो पॉसिबिलिटीज़ बन सकती हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। एक बात बताइए, अब यहाँ पर आपको एक बात तो अच्छे से पता है, आपको एक बात तो अच्छे से पता है, ये तीन व्यक्ति एक साथ बैठने हैं तो तीन सीट होनी चाहिए। क्या यहाँ तीन सीट है? आपने कहा हाँ, तो आप कहेंगे ए या एफ यहाँ आ सकता है, बी तो sorry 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 यहाँ पर आ रहा है बी और बी बीच में बैठा है, यहाँ पर बी तो बीच में बैठा ही नहीं है, ये पॉसिबिलिटीज़ ख़त्म। यहाँ पर बी आ जाएगा, यहाँ पर कंफर्म, ये पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पर ये लग जाएगी। तो ए एफ यहाँ, ए एफ यहाँ बिल्कुल क्लियर है। और यहाँ पे देखिए ई और ए बगल में बैठे हैं, अगर ए यहाँ बना देता हूँ तो ई कहीं नहीं आएगा, इसलिए ए यहाँ पर है और एफ यहाँ पर है और ई यहाँ पर है, ये कंफर्म बैठ गए। एक व्यक्ति बचा है वो यहाँ बैठ जाएगा, जो भी बचा है। कौन बचा है? ए बी सी, सी बचा है, यहाँ बैठ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। बन गई सिटिंग। आंसर कीजिए। ये हमसे कहता है विकल्पों में दिए गए तीन संयोजन उपरोक्त व्यवस्था में घरों की स्थिति के आधार पर एक निश्चित तरीके से संगत है। असंगत संयोजन बताइए जो अलग है। ए से एफ, ए से आप एफ जाएंगे तो आप बाएं जाते हैं एक व्यक्ति छोड़कर। चलिए बी से ई जाएंगे तो बी से ई जाएंगे तो आप दाएं जाते हैं एक व्यक्ति छोड़कर, कोई दिक्कत नहीं। सी से ए जाएंगे तो सी से ए जाते हैं आप बाएं एक व्यक्ति छोड़कर। एच से ई जाते हैं तो आप जाते हैं बाएं एक व्यक्ति छोड़कर। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर ये बाएं चले हैं, बाएं चले हैं, बाएं चले, दाएं सिर्फ बी ई में चले, तो बी ई अलग है, यही ऑप्शन भी करेक्ट है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग बनानी है आपको, अच्छे समझ में आ जाएगा। ये देखिए पांच दोस्त राम, रहीम, राहुल, रॉकी और राज, ये कब आया है? देखिए आर आर बी NTPC ये आठ तारीख को आया है दो हज़ार इक्कीस शिफ्ट फर्स्ट में। करते हैं ये क्या है कंडीशन। पांच दोस्त राम, रहीम, राहुल, रॉकी और राज एक दीवार पर टेक लेकर बैठे हैं, ये सभी उत्तर की ओर उन्मुख हैं। देखिए पांच व्यक्ति, एक दो तीन चार पाँच, और सभी उत्तर यानी कि ऊपर की ओर उन्मुख हैं। आगे बढ़ते हैं। राम राज के दाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है जो किसी भी सिरे पर नहीं बैठा है। पढ़ के चलेंगे एक और लाइन अलग से। राम राज के दाईं ओर, तो राज के दाईं ओर, दाईं ओर दूसरे स्थान पर मतलब एक व्यक्ति छोड़कर कौन बैठा हुआ है? आपने कहा राम। ठीक, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी दिक्कत नहीं। जो किसी भी सिरे पर नहीं बैठा है, जो का मतलब होता है पास वाला सब्जेक्ट, तो पास वाला सब्जेक्ट कौन है? राज। राज किसी सिरे पर नहीं बैठा हुआ, राज सिरे पर नहीं बैठा हुआ, तो आप मुझे बताइए ये लेफ्ट है ये राइट है? तो हमेशा आपको ध्यान रखना पड़ेगा राज यहाँ पे तो नहीं आने वाला, राज यहाँ पर तो नहीं आने वाला, कन्फर्म। आगे पढ़ लेते हैं। ये कहता है राम और रहीम दोनों सिरों पर बैठे हैं। राम और रहीम, एक बात बताइए मुझे, राम और रहीम, राम तो कभी लेफ्ट में आ नहीं सकता क्योंकि आपको पता है राज के दाएं बैठा है राम, राज के दाएं बैठा है, तो ये किसी के लेफ्ट में, आपको ये पता होना चाहिए कि अगर किसी व्यक्ति के दाएं बैठा है तो ये बाएं तो बिल्कुल नहीं आ सकता कोने पर, तो राम आ जाएगा फिक्सली यहां पर, और राज आ जाएगा यहाँ पर, कोई दिक्कत आपको है नहीं। और राम और रहीम दोनों सिरों पर बैठे हैं, एक सिरे पर राम है तो एक सिरे पर रहीम आ जाएगा। आगे राहुल राम के बगल में नहीं बैठा, राहुल राम के बगल में राहुल नहीं है तो राहुल यहाँ बैठ जाएगा, और बचे हुए स्थान पर जो बचा है वह बैठ जाएगा, जो भी व्यक्ति है। कौन है? रॉकी। क्या पूछा है क्वेश्चन में? पूछा है रॉकी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर। रॉकी के बाईं ओर, बायां होता है इधर, पहले स्थान, दूसरे स्थान, तीसरे स्थान पर कौन बैठा है? रहीम, जो कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, देखिए ये आपका आया है R R B N T P C पंद्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस शिफ्ट फर्स्ट, है ना। अब इसको अच्छे सेट करते हैं और करते हैं हल, ठीक है। अब देखिए अच्छे से, यहाँ पर सात बक्से हैं। कितने बक्से? सात बक्से। बक्से वाला अगर क्वेश्चन आ जाए तो एक बात सुनिए अच्छे से, आप शेड्यूलिंग फिक्स कीजिए या ना कीजिए कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ऐसे करते हैं तीन चार पाँच छः सात, कीजिए ना कीजिए जरूरी नहीं है। सात बक्से S P L Q R M N एक दूसरे के ऊपर रखे गए हैं, जरूरी नहीं है इसी क्रम में हो। एम और एल के बीच में केवल तीन बक्से रखे गए हैं, एम और एल के बीच में। तो देखिए एम और एल के बीच में तीन बक्से रखे गए हैं, ठीक। एक और लाइन पढ़ लीजिए, एम को एम और एल को ना तो सबसे नीचे और ना ही सबसे ऊपर रखा गया है, इससे ये फिक्स हो गया। एक्चुअल में है क्या कंडीशन, एम और एल के बीच में तीन बक्से हैं, तो अगर आप इनको काउंट करें तो एक दो तीन चार पाँच पोजीशन घिर जाती हैं, जहां ये ऊपर नहीं आ सकता, ये सबसे नीचे नहीं आ सकता, तो इसके ऊपर एक होगा, इसके नीचे एक होगा, जिससे इनके बॉक्स हो गए एक दो तीन चार पाँच छः सात, और सात ही बॉक्स आपको रखने हैं। अब इजी हो जाएगा। और ना ही सबसे ऊपर रखा गया, एल और एन के बीच केवल दो बॉक्स है, एल और एन के बीच केवल दो हैं, तो एल तो पहले से ही मौजूद है, उसकी सिटिंग फिक्स है, और एल और एन के बीच दो बॉक्स हैं, एन यहाँ आ जाएगा। आगे एस आर के ठीक नीचे है, एस आर के ठीक नीचे का मतलब होता है एकदम अगल बगल बैठे हैं, ऊपर नीचे, तो आपको दो सीट चाहिए, तो दो सीट तो ये रही, आर यहाँ आ जाएगा, एस यहाँ आ जाएगा। आगे एस और क्यू के बीच केवल एक बक्सा है, एस और क्यू के बीच, एस और क्यू के बीच सिर्फ यही बक्सा है, ऊपर तो कहीं है नहीं। क्लियर? ये छह लोग बैठ गए, एक बचा है, यहां बैठा दीजिए। कौन बचा है? एस पी पी बचा है, पी ऊपर आ जाएगा। क्या पूछा है? पी और एन के बीच कितने बक्से हैं? पी और एन के बीच एक बक्सा है, ये करेक्ट आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या कहता है, ये वैसे बता दूं आपको, ये N T P C ये तीस तारीख जो जनवरी दो हज़ार इक्कीस में जो आ, सेट हुआ था शिफ्ट फर्स्ट का, उसमें आया हुआ है। अब कहता क्या है, ये मंजिल वाला सवाल है। अब करते हैं इसको छोटा, मतलब सेट करते हैं, कीजिए इसको करते हैं हम सेट। हाँ जी ठीक है। देखिए सात व्यक्ति P Q R S T U तथा डब्ल्यू सात मंजिल पर बैठे हैं, और मंजिल वाला प्रश्न आ जाए तो हमेशा मंजिल बनाइए। कैसे बनाते हैं मैं आपको सिखाता हूँ। देखिए ऐसे लाइन खींचिए, क्लियर, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठवीं, सातवीं। आपको प्रैक्टिस हो जाए तो आप जल्दी बनाएंगे। अब देखिए आगे ये कहता है, ये एक्स्ट्रा लिख गया है, कोई दिक्कत नहीं, ये रॉन्ग है, इसको काट देना। पहली मंजिल सबसे निचली मंजिल है, लिखा हुआ है, उससे ऊपर दूसरी, उससे ऊपर तीसरी, इस प्रकार से ये मंजिल सेट की हुई है, लिखा हुआ है। एक मंजिल पर केवल एक व्यक्ति रहता है, ये भी फिक्स है। पी एस से ऊपर किसी एक मंजिल पर रहता है, पी किससे ऊपर, एस से ऊपर किसी एक मंजिल पर रहता है, और कितना ऊपर रहता है ये फिक्स नहीं है, पर एस से ऊपर डेफिनेटली है। आगे, तथा एस विषम संख्या वाली मंजिल पर नहीं रहता। अगर एस विषम संख्या वाली मंजिल पर नहीं रहता तो एस रहेगा सम संख्या वाली मंजिल पर। सम संख्या वाली मंजिल कौन कौन सी है? आपने कहा दूसरी, चौथी और छठवीं। कोई भी दिक्कत आपको है नहीं, कंफर्म। आगे, एस तथा टी के मध्य केवल दो व्यक्ति रहते हैं। एस तथा टी के मध्य केवल दो व्यक्ति रहते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है आपको। यू डब्ल्यू के ठीक ऊपर रहता है, यू है वो डब्ल्यू के ठीक ऊपर कौन रहता है? यू। इसका मतलब ये दो स्थान अगल बगल वाला मतलब घेर लेंगे, ऊपर नीचे वाला। आगे, टी और पी के मध्य केवल चार व्यक्ति रहते हैं। टी और पी के मध्य, टी और पी के मध्य केवल चार व्यक्ति रहते हैं, और कौन कहाँ रहता है ऊपर नीचे ये कोई भी फिक्स नहीं है। आगे हमसे क्या कहता है, पी का पड़ोसी कौन है, ये पूछा है पी का पड़ोसी कौन है। अब सुनना अच्छे से, मुझे एक बात बताइए, ये कहता है टी और पी के बीच चार लोग रहते हैं, और पी आपको पता है पी एस से ऊपर आएगा, है ना, क्लियर। आप मुझे बताइए, अगर आप एस को यहाँ मानते हो, अच्छे से सुनिएगा क्योंकि एस आने वाला है सम संख्या वाले स्थान पर, कोई दिक्कत आपको बिल्कुल नहीं है, तो आप कहेंगे पी यहाँ आ जाएगा, पहली कंडीशन। दूसरे में आप अगर एस को यहाँ मानते हैं सम संख्या पर, मतलब सम संख्या वाले स्थान पर, तो पी ऊपर आएगा ये पता नहीं है। इस कंडीशन में आपको ये पता है पी से चार स्थान छोड़कर टी का स्थान है। तो मैं ये कह सकता हूँ, मैं ये कह सकता हूँ, पर यहाँ पर ऊपर नीचे कौन आएगा ये कुछ भी दिया गया नहीं है। इसका मतलब P ऊपर तो एक दो तीन चार, T यहाँ आ जाएगा, कंफर्म, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। पहली कंडीशन तो ये बन गई। अगर मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप इस कंडीशन में भी लेना चाहते हैं, इस कंडीशन में भी लेना चाहते हैं, पर एक और चीज़ फुलफिल करनी पड़ेगी। एस और टी के मध्य में कितने रहते हैं, दो, पर यहाँ कितने रहते हैं, तीन, तो ये तो कट जाएगा। दूसरी कंडीशन, अगर आप ऐसा लेते हैं कि एस और टी के मध्य कितने हैं, दो, दो आ गए, जबकि आपको पता है एस से ऊपर कौन है, पी, और जबकि पी और टी के बीच चार है, एक दो तीन चार, तो यहाँ क्या आ जाएगा, पी। देखिए एस के ऊपर है पी, क्लियर। पी और टी के बीच में कितने लोग हैं, पी और टी के बीच में कितने लोग हैं, चार लोग, बिल्कुल हैं। ये भी कंडीशन फुलफिल, ये भी कंडीशन फुलफिल और ये भी कंडीशन फुलफिल, एस और टी के बीच दो। अब ये कहता है डब्लू के ठीक ऊपर यू रहता है, दो स्थान देख लीजिए, डब्लू के ऊपर ठीक रहता है यू, बस। अब क्या करना है, कुछ और बचा है, कुछ भी नहीं बचा। आगे पी का पड़ोसी कौन है, पी का पड़ोसी ये है जो बचे हैं, कौन कौन बचा है, पी क्यू क्यू बचा है, ठीक, पी क्यू आर आर बचा है, तो क्यू आर यहाँ आ सकता है या क्यू आर यहाँ आ सकता है, तो आंसर होगा क्यू आर, जो कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट, बस आपको अंडरस्टैंडिंग लानी है, इनको मिलाना है, ये जो आप कॉम्बिनेशन बैठाते हो इनको मिलाना है और बन जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, ये आठ छात्र हैं, ये दक्षिण की ओर मुख करके बैठे हैं। ये कब आया है, एन टी पी सी इक्कीस तारीख को आया है, जनवरी में दो हज़ार इक्कीस, शिफ्ट सेकंड में। अब देखते हैं इस प्रश्न को। आठ छात्र हैं, P Q R S T X W X Y Z, दक्षिण की ओर मुख करके बैठे हैं पंक्ति में। दक्षिण का मतलब होता है नीचे, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां। अब देखिए आगे, P और T के मध्य केवल चार छात्र बैठे हैं। P और T के मध्य केवल चार छात्र, P और T के मध्य केवल चार, पर ये नहीं पता कि P T कहाँ है। क्लियर, ये पहली कंडीशन। दूसरा पॉइंट क्या दिया गया है, जेड एस के बाईं ओर चौथे स्थान पर है। जेड एस के बाईं ओर, आपको ये पता है जब आप दक्षिण में देखते हैं तो बायां इधर होता है, क्लियर, और दायां इधर होता है, उल्टा हो जाता है। ऐसे देखते हैं आप, दक्षिण मतलब ऐसे, बायां और दायां, अपने हाथों से देखना, अपने आप से, ठीक है। ये आपका बायां, ये इधर दायां, कंफर्म, कोई दिक्कत नहीं है। बोलता क्या है, बोलता क्या है, जेड एस के बाईं ओर चौथे स्थान पर है, तो एस के बाईं ओर चौथे स्थान पर कौन है, इसने बोला है जेड। चौथा स्थान मतलब तीन व्यक्ति को छोड़कर। ये दूसरा पॉइंट आ गया।
आगे ये हमसे कहता क्या है, आर क्यू का पड़ोसी है। आर किसका पड़ोसी है, क्यू का, यानी कि आर के बगल में कौन आएगा, क्यू आएगा। ये तीसरा पॉइंट है। और कौन कहाँ आएगा ये बिल्कुल पता नहीं है, कोई किधर भी आ सकता है। आगे पी टी के दाईं ओर बैठा है, कौन बैठा है, यहां पर बोला गया है कि पी टी के दाईं ओर, टी के दाईं ओर कौन बैठा है, पी। आपको पता होना चाहिए दाईं ओर इधर होता है, तो पी टी के दाईं ओर बैठा है, कंफर्म। आगे तथा टी जेड के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है। टी जेड के बाईं ओर, जेड के बाएं होता है इधर, जेड के बाईं ओर कौन बैठा है, टी बैठा है दूसरे स्थान पर, एक को छोड़कर। आगे पहले सारे की पॉइंट उतार लेंगे, फिर उनको मिलाते हैं, फिर क्वेश्चन निकालते हैं। टी एक्स का पड़ोसी नहीं है, इसका मतलब टी के बगल में जो एक्स है ना नहीं बैठेगा। यदि टी पंक्ति के किसी एक छोर पर बैठा हुआ है, टी पंक्ति के किसी एक छोर पर बैठा है, तो इसकी दो पॉसिबिलिटीज बना लेते हैं, एक यहाँ पे लिख लीजिए और एक आप यहाँ पे लिख लीजिए। ऊपर दिख रहा है आपको, वन सेकेंड, हाँ जी आपको विजिबल है, तो टी आप यहाँ बैठा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो पूछा है तो दूसरे छोर से सातवें स्थान पर कौन बैठा है। दूसरा छोर होता है, ये होता है आपका बायां पहला, दूसरा होता है आपका दायां, ठीक। तो यहाँ से सातवें स्थान पर पूछा गया है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, ये स्थान। चलिए मिलाते हैं, कड़ियों को जोड़ते हैं। आप मुझे बताइए, टी और पी के बीच में चार व्यक्ति हैं, एक दो तीन चार, यहाँ आ जाएगा पी। यहाँ से देख लीजिए, एक दो तीन चार, यहाँ आ जाएगा पी। ये हमने पॉसिबिलिटीज यानी कि ये हमने की पॉइंट क्रॉस कर लिया। आगे फिर पीटी को देखो, यहाँ पर पीटी कहीं है, ये वाला है पीटी, देखिए टी यहाँ पे भी है, कंफर्म। आपको पता है जेड, जेड के बाईं ओर टी है, जेड के बाईं ओर टी है एक स्थान छोड़कर, ऐसे ही जेड के बाईं ओर टी है एक स्थान छोड़कर, ये तो कभी आ ही नहीं सकता, इधर तो स्थान बचे नहीं, ये कट जाएगा, यानी कि इसमें से ही हमारा आंसर होगा। हमने ये यूज कर लिया की पॉइंट, हमने ये यूज कर लिया, कंफर्म, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पर टी के दाईं ओर पी बैठा है, टी के दाईं ओर पी, बिल्कुल कंफर्म है, बिल्कुल सही बना रहे। अब यहाँ पर आ जाइए, देखिए एस के दाईं ओर, दाईं नहीं बाईं ओर, एस के बाईं ओर जेड बैठा है, तो जेड बैठा है एस के बाईं ओर कितने व्यक्ति छोड़कर, तीन, एक दो तीन, एस यहाँ बैठ जाएगा। देखिए ये कंफर्म, कोई दिक्कत नहीं। आर क्यू बगल में बैठे हैं तो आर क्यू यहाँ आ सकता है या आर क्यू यहाँ आ सकता है।
पोजीशन पता ही नहीं है। आगे आगे कुछ भी दिया गया है, टी एक्स के बगल में नहीं आता, टी एक्स के बगल में नहीं आता, तो एक्स यहाँ नहीं आएगा, एक्स यहाँ आ जाएगा, बचा हुआ डाटा यहाँ आ जाएगा, जो भी है बाई है तो बाई भर दीजिए, बन गया। आंसर क्या पूछा गया है? आंसर पूछा गया है तो दूसरे छोर से सातवें स्थान पर, दूसरा छोर आपका दायां है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवें स्थान पर कौन है? बाई, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न आपसे क्या कहता है, जो कि आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, ये आया है एनटीपीसी इक्कीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस शिफ्ट सेकंड। देखते हैं क्या कहता है। इसको करेंगे थोड़ा सा छोटा, नीचे करेंगे जिसे विजिबल हो जाए, आपको प्रॉपर दिख जाए। थोड़ा सा नीचे करेंगे जिससे विजिबिलिटी हो जाए, ठीक है। अब देखिए <clears throat> यहाँ पर आठ छात्र हैं, अनी, बीनी, सीना, दिया, ईवा, फिन, गिम तथा हज उत्तर की ओर मुख करके एक पंक्ति में बैठे हुए हैं। केवल चार छात्र सीना और बीनी के मध्य बैठे हुए हैं, केवल चार छात्र। तो आठ व्यक्तियों की सिटिंग है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, सबका मुख उत्तर की ओर है। चलिए, पहला पॉइंट क्या है आपका, कहता है पहला पॉइंट, केवल चार छात्र सीना, सीना है सीनी है, सीना बीनी के मध्य बैठे हैं, पर यह नहीं पता हमें कि सीना इधर आएगी या बीनी इधर आएगी, या सीना इधर आएगा या बीना बीनी इधर आएगी। इनका नाम इतना गंदा होता है, पता नहीं। ओके, चार व्यक्ति बैठते हैं, वो बैठा दिए, तथा सीना एवं बीनी के में से एक पंक्ति के एक छोर पर बैठा है। ये अच्छा की पॉइंट है, या तो सीना या तो बीनी पंक्ति के एक छोर पर बैठा है, ये कंफर्म बातें हैं। तो आपको रखना पड़ेगा एक छोर पर, या तो सीना को या तो बीनी को, ये रखना ही पड़ेगा। आपने रख दिया पहले सीना को यहाँ पर, क्लियर। अगर सीना को आपने एक छोर पर रखा है तो एक दो तीन चौथे स्थान को छोड़कर बीनी बैठेगी। पर रखने से पहले आपको पढ़ लेना चाहिए, एक और बार पढ़ लेना चाहिए थोड़ा सा। <clears throat> बीनी तथा अनी के मध्य केवल तीन छात्र हैं, गिम और हज, ऐसा कुछ भी नहीं दिया है। ये कह रहा है कि सीना एवं बीनी में से एक पंक्ति के एक छोर पर बैठे हैं, बीनी तथा अनी के मध्य केवल, इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है एक छोर पर बैठने की कंडीशन कैसे हो सकती है। आप मुझसे ये कह सकते हो कि सीना और बीनी ऐसे बैठ सकती है, या आप ये कह सकते हो इसको ऐसे बना ले, या सीना या बीनी इधर बैठ सकती है, या दूसरी कंडीशन में यहाँ से भी तो ले सकते हैं, सीना या बीनी इधर बैठ सकती है, एक दो तीन चार, सीना या बीनी इधर बैठ सकती है। यही कंडीशन हो सकती है बस बैठने की छोरों पर। तो आगे हमसे बोलता क्या है कि सीना एवं बीनी में से एक पंक्ति के एक छोर पर बैठा हुआ है, बीनी तथा अनी के मध्य केवल तीन छात्र हैं। बीनी तथा अनी, अगर बीनी यहाँ बैठी है तो एक दो तीन अनी यहाँ पर है, बीनी यहाँ पर है तो अनी यहाँ पर है। हम लिख लेते हैं बीनी और अनी के मध्य तीन बैठे हैं। आगे गिम और हज के मध्य केवल दो बैठे हैं, गिम तथा हज के मध्य दो बैठे हैं। दिया अनी के दाएं बगल में बैठा है, दिया अनी के दाएं बगल में दिया बैठा है। आगे अनी हज के बाएं पांचवें स्थान पर है, अनी हज के बाएं पांचवें स्थान मतलब चार को छोड़कर पांचवें स्थान पर, हज के बाएं पांचवें स्थान पर कौन बैठी है? अनी। क्लियर। आगे मुझे एक बात बताइए, अच्छे से समझ में आया होगा आपको। अगर हज के बाईं ओर अनी बैठी है पांचवें स्थान पर, तो अनी कभी यहाँ पे तो नहीं आ सकती। जैसे मैंने यहाँ पर बैठाया था बीनी को, बीनी और अनी के बीच में तीन है। अगर बीनी को मैंने यहाँ बैठाया है एक दो तीन, तो मैंने अनी को यहाँ बैठा दिया, ठीक है। और आपको ये पता होना चाहिए कि हज के बाईं ओर अनी आएगी। अगर हज यहाँ भी बैठता है तो एक दो तीन चार अनी यहाँ आती है। इसका मतलब इसका मतलब ये है अनी यहाँ पे तो कभी नहीं आ पाएगी, अनी यहाँ पर तो कभी नहीं आ पाएगी। मैं ये कह सकता हूँ ना कि यहाँ पर मैं बैठा सकता हूँ सीना को और यहाँ पर बीनी को, और यहाँ पर मैं कह सकता हूँ यहाँ पर कि बीनी और अनी के मध्य एक दो तीन अनी यहाँ पर आ जाएगी, अनी यहाँ पर आ जाती है, अनी यहाँ पर आ जाती है। तो देखिए हज चार व्यक्तियों को छोड़कर अनी बैठी है, एक दो तीन चार अनी नहीं, यहाँ पर अगर हज को बैठा दें तो एक दो तीन चार छोड़कर अनी बैठी हुई है। ये कंडीशन बन सकती है आपकी, ये कंडीशन यहाँ पर बन सकती है। या दूसरी कंडीशन यहाँ से बनाएंगे, अगर यहाँ बीनी बैठी हुई है, बीनी और अनी के मध्य में तीन है, अगर बीनी यहाँ मानते हैं तो एक दो तीन अनी यहाँ मानी जाएगी। और आपको पता है अनी हज के चार स्थान छोड़कर बैठी है बाएं से, तो यहाँ पर कभी नहीं आ पाएगी। अगर हज यहाँ बैठता है एक दो तीन चार छोड़ ही नहीं पाएंगे, तो यहाँ पर बीनी तो कभी नहीं हो सकती। सीना होगा यहाँ पर और बीनी होगी यहाँ पर। और मैं आपको बता दूं बीनी यहाँ होगी तो एक दो तीन छोड़कर तो कभी भी अनी यहाँ नहीं बैठ सकती, अनी यहाँ बैठेगी तो वैसे भी नहीं आ सकता है बाएं पांचवें स्थान पर, ये कट जाएगा। फाइनली ये ठीक है, इसको फिल करते हैं, इससे ही आंसर आने वाला है और आएगा भी, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए अनी के दाएं दिया है, दिया यहाँ आ जाएगी ठीक बगल में, ओके। अब आपको पता है एक कंडीशन और दी गई थी आपको, क्या क्या बचा है ये ले लिया आपने। गिम और हज के मध्य में दो बैठे हैं, हज ये रहा, एक दो, गिम यहाँ बैठ जाएगा।
कोई भी दिक्कत नहीं है आपको। अब आपसे पूछा क्या, डायरेक्टली क्वेश्चन पर आते हैं। दिए गए विकल्पों में से बीनी के बाएं बगल में कौन है? बीनी के बाएं बगल में ये पूछा गया है, ये कौन है। अब ये कौन है इसके लिए आंसर करना पड़ेगा आपको ऑप्शन को देखकर। क्या यहाँ हज है? हज तो यहाँ आया, ये नहीं हो सकता। क्या यहाँ अनी है? अनी यहाँ पर आई है, ये नहीं हो सकता। क्या यहाँ गिम है? गिम यहाँ आ गया है, ये बगल में नहीं हो सकता। यहाँ ईवा, ईवा ही मान के चलते हैं। वैसे तो दो व्यक्ति बचे हैं, पर बचा आपका ऑप्शन नहीं दिया ना, आंसर तो ईवा हो सकता है या फिन भी हो सकता है, पर यहाँ पर ऑप्शन ईवा, इसलिए ईवा पर टिक करके चलेंगे। और यहाँ पर आपका वीडियो समाप्त। और हमने आपको अच्छी अच्छी puzzle sitting arrangement कराई, आपको समझ में आई होगी। दूसरा वीडियो कल आएगा, वीडियो लगातार आते रहेंगे reasoning के। Thank you.